अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my new vlog. तो आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ मेट्रोनॉट सूटकेस। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह के पैकेजिंग से आया था और बहुत ही क्लासिक एंड इसका कलर काफ़ी अच्छा है और इसका एमआरपी देख सकते हैं आप सिक्स थाउजेंड समथिंग है, बट ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज में मिल गया था। तो चलिए मैं आपको अनबॉक्सिंग करके बताती हूँ। तो ये वाला जो है ना टील ग्रीन कलर में है, तो ये मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया था, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आ, ये medium to large, I think medium कह लीजिए, 55 सेंटीमीटर है इसका साइज़ एंड देख सकते हैं एंड वेरी वेरी स्पेशियस। अगर आप कोई अच्छा सा मीडियम साइज़ का सूटकेस देख रहे हैं तो आप डेफिनेटली इसको बाय कर सकते हैं। इवन क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। सो, इससे पहले मैंने सेम ब्रांड से मेट्रोनॉट से जो है ना छोटा वाला ट्रॉली सूटकेस लिया था, जिसका साइज़ था I think thirty five centimetre. तो ये 55 सेंटीमीटर वाला है, मीडियम साइज़ वाला। तो देख सकते हैं फ्रंट में भी ज़िप मिल जाएगा, इनसाइड आपको स्पेशियस काफ़ी अच्छा है और डिज़ाइन वाइज काफ़ी अच्छा लगा मुझे। अगर आप चाहते हैं प्रोडक्ट बाय करना तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर चेकआउट करना। लॉन्ग ट्रैवल्स के लिए काफ़ी परफेक्ट है। तो ये मैं हैदराबाद लेकर गई थी। तो चलिए मैं ब्लॉग कंटिन्यू करती हूँ। तो देख सकते हैं ये बहुत ही प्यारा सा लहंगा, जो दुबई से हमारे आंटी आए थे ना, उनकी बहू यानी उनके पोतरी की शादी है दुबई में, तो वो यहाँ से इंडियन लहंगा लेके जा रहे थे अपने लिए, अपनी पोतरी के लिए। तो माशाल्लाह से काफ़ी प्यारा लगा डिज़ाइन। तो देख सकते हैं काफ़ी हैवी वाला एम्ब्रॉयडरी वर्क था, काफ़ी प्यारा लगा, हम सबको बहुत पसंद आया और इसका कलर भी काफ़ी अच्छा है। तो मतलब डेली डेली ना हम लोग कुछ ना कुछ कर रहे थे और आंटी ने कुछ ना कुछ नई नई रेसिपीज़ हमको बना कर खिला रहे थे। तो आज आंटी जो है ना स्पेशल रेसिपी बना रहे थे, जिस एग पुलाव टाइप में बना रहे थे, मतलब एक तहारी टाइप की डिश थी, अरबिक डिश थी। तो यहाँ पर जो है ना पहले ग्रेवी बना लेते हैं, उसके बाद एग्स बॉयल एग्स ऐड करते हैं और उनके जो मसाले थे ना सारे दुबई के मसाले थे। और उसके बाद जो है ना राइस ऐड करते हैं और उसके बाद रेडी हो गया है यहाँ पर स्पेशल एग पुलाव कह लीजिए, एक तहारी कह लीजिए। और सब लोग माशाल्लाह से बैठ कर एंजॉय कर रहे थे। मतलब डेली डेली आंटी कुछ ना कुछ न्यू रेसिपीज़ बना रहे थे और हम सबको खिला रहे थे, काफ़ी मज़ा आया। और यहाँ पर काफ़ी एंजॉय कर रहे थे सारे बच्चे और अम्मी भी यहाँ पर बैठे हुए हैं और उरूज को खिला रहे हैं। और हम सब लोगों ने बहुत इंजॉय किया हैदराबाद में, काफ़ी मज़ा आया हम सबको। और और हम लोग रायचूर से मुरमुरे का थैला लेकर गए थे, क्योंकि हैदराबाद में डिफरेंट टाइप के मुरमुरे मिलते हैं। तो हमारे टाइप के मुरमुरे की जो चाट बनती है और जो भेल बनती है वो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होती है। तो अम्मी ने यहाँ पर आंटी को ना खिलाया और आंटी को बहुत पसंद आया। तो अम्मी ने यहाँ पर भेल चाट बनाई थी, देख सकते हैं कुछ इस तरह से, काफ़ी मज़ेदार लग रही थी और सबको पसंद आई। और उसके साथ जो है ना अम्मी ने ड्राइड वंस भी बनाए थे, वो भी सबको पसंद आया। और यहाँ पर देखिए क्यूट से बेबीज़ हैं, यहाँ पर मंसूर अपनी प्यारी सी छोटी सी गुड़िया के साथ खेल रहे थे और यहाँ पर माशाल्लाह से बहुत प्यार कर रहे थे और उनको काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो बार बार आके बेबी को देख रहे थे और मंसूर ने भी काफ़ी इंजॉय किया। और बस देख सकते हैं यहाँ पर अलाइना जो है ना सो रहे थे, और साथ में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मज़े किया और इनको पता था कि यूट्यूब चैनल जो है ना ये दुबई में मेरे चैनल्स देखते हैं, मेरे ब्लॉग्स देखते हैं, उरूज को भी अच्छे से पहचाना। और माशाल्लाह से आंटी, अम्मी, चाची सब लोग जो है ना यहाँ पर बैठ के बेबी के साथ खेल रहे थे। और यहाँ पर ब्यूटीफुल मोमेंट्स है भाई बहन के, देख सकते हैं यहाँ पर जो दिन भर की बातें हैं ना उरूज अपनी बहन से कर रहे हैं कि मैंने ऐसा किया, मैंने वैसा किया। तो माशाल्लाह हर हर दिन हर रात जो है ना इस तरह से कन्वर्सेशन करते हैं उरूज और बहुत सारा प्यार करते हैं अपनी प्यारी बहना के साथ, टाइम स्पेंड करते हैं। माशाल्लाह से काफ़ी प्यार है इन दोनों के बीच में, अल्लाह हर बुरी नज़र से बचाए माशाल्लाह। ज़रूर बोलिए आप भी। तो अभी हम लोग घर आ गए थे, रेस्ट किया और उसके बाद जो है ना हम लोग नेक्स्ट डे फिर आंटी के पास चले गए थे और आंटी यहाँ पर कुछ अरबिक डिश बना रहे थे, स्पेशल डिश जिसको कहते हैं Maqboos, यानी ये एक अरबिक डिश है Maqboos कहते हैं, जिसको हम तहारी जैसे बनाते हैं ना उसी टाइप में है। बट इस डिश में ना ना तो दही लगती है ना तो नींबू लगता है, बस जो भी मसाले थे ना वो सारे जो है ना बाहर के मसाले थे वो डाल के जो है ना इस तरह से बनाते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर शान चिकन बिरयानी मसाला, ये तो पाकिस्तानी मसाला है। तो आंटी वहाँ से मसाले भी लेकर आते हैं और यहाँ पर वो अलग अलग डिशेस बनाते हैं, काफ़ी मज़ेदार से डिशेस बना के हम लोगों को सबको खिलाए। और देख सकते हैं यहाँ पर चिकन को अच्छे से रोस्ट किया उन्होंने पहले तेल में प्याज के साथ। अच्छे से चिकन को रोस्ट करने के बाद उसके अंदर जो है ना चिकन बिरयानी मसाला डाला था शान का, और उसके बाद जो है ना उनके अलग ही इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो साथ में लेकर आते हैं दुबई से। तो वो कुछ बिरयानी टाइप का मसाला था वो उन्होंने ऐड किया और उसके अंदर देख सकते हैं टमाटर ऐड किया, हरी मिर्च ऐड की और मिर्च जो है ना बहुत ही कम यूज़ करते हैं, जो मसाले गरम मसाले यूज़ करते हैं ना उसी से जो है ना ये Maqboos बनता है। तो माशाल्लाह से काफ़ी मज़ेदार सी डिश बन रही थी। और यहाँ पर चिकन को जो है ना सॉफ्ट करने के लिए रख दिया था और उसके साथ जो है ना बहुत सारे आलू भी ऐड करते हैं, तो यहाँ पर आलू भी ऐड कर लिए हैं और अखनी बन रही है। चावल जो है ना कच्चे चावल ऐड करते हैं इसके अंदर और उसके बाद जो है ना इसको अच्छे से पकाते हैं, दम देते हैं। तो जब जाकर हमारी जो है ना स्पेशल डिश जो है ना Maqboos बनकर रेडी होती है। मतलब इसमें सबका हाथ है, किसी ने आलू कट किए, किसी ने चिकन बनाया, किसी ने चावल ऐड किए, मतलब सब मिलकर बना रहे थे। माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा लग रहा था और सब मिलकर खा रहे थे, काफ़ी अच्छे से टाइम स्पेंड किया और बहुत अच्छा लगा हम सबको। तो आंटी यहाँ पर बैठ के जो है ना सारे इंस्ट्रक्शंस दे रहे थे और सब लोग फॉलो कर रहे थे। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी मज़ेदार सा चिकन जो इसका ग्रेवी होता है ना वो तो बनकर रेडी हो गया। अब इसके अंदर ऐड करेंगे चावल और उसके बाद जो है ना पानी ऐड करेंगे और इसको दम देंगे। क्या आपने कभी ट्राई किया है ये वाली रेसिपी का नाम कभी आप लोगों ने सुना है या नहीं, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो देख सकते हैं यहाँ पर से मज़ेदार सा Maqboos कह लीजिए, हमारे यहाँ तो इस तरह से तहारी बनती है बट इन इन्होंने तो कहा था ये Maqboos है। और इसके अंदर पुदीना भी नहीं डाला था, ना ही दही ना ही नींबू।
बहुत ही सिंपल है इसको बनाना और देखने में काफ़ी मज़ेदार लग रही है और खाने में भी वाकई में काफ़ी टेस्ट। आंटी आए तो सिर्फ एट डेज़ के लिए थे और डेली कुछ ना कुछ नई रेसिपीज़ बना रहे थे। एक दिन उन्होंने मंदी बनाई थी, एक दिन एक बिरयानी, एक दिन पास्ता और यहाँ पर देख सकते हैं आज Maqboos बन रहा है और अलग अलग डिशेस उन्होंने बनाई और हम सबको खिलाया, काफ़ी मज़ा आया हम सबको तो। और यहाँ पर देख सकते हैं बस अभी दम देने की बारी है और उसके बाद जो है ना ये रेसिपी जो है ना रेडी हो जाएगी। और माशाल्लाह से वो मेरा यूट्यूब चैनल देखते हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंगली वो बता रहे थे ये रेसिपी इस तरह से बनती है, तुम अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड ज़रूर करना है वीडियोस। तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा और एक अलग सी पहचान मिली मुझे मेरे वीडियोस को, मेरे लिए काफ़ी बड़ी बात है ये। और यहाँ पर Maqboos माशाल्लाह से रेडी हो गया है और बस जो है ना सब लोग बैठकर एक साथ खाने के लिए तैयारी कर रहे हैं। दस्तरखान बिछ चुका है और सारे बच्चे और सब लोग बैठकर खाएंगे। देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लग रहा है ना। तो बस यहाँ पर कुछ इस तरह से हम लोगों ने हैदराबाद में टाइम स्पेंड किया और एट डेज़ कहाँ चले गए पता ही नहीं चला। हम सबको तो काफ़ी मज़ा आया और हम सबको ये दाल बहुत पसंद आई। कुल्फ़े की भाजी की दाल बनाई थी और काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार थी और उसके साथ अमड़े की भाजी जो कि खट्टी खट्टी और काफ़ी टेस्टी लगती है। चाहे तो आप बिरयानी में खा सकते हैं या फिर दाल चावल में भी खा सकते हैं। और Hyderabad Ki Barish की तो क्या ही बात बताऊं मैं आप लोगों को, जितने भी दिन हम लोग थे ना वहाँ पर इतनी अच्छी बारिश हो रही थी और मानसून का मज़ा ले रहे थे हम सब लोग, काफ़ी मज़ा आया। कभी हम लोग मॉर्निंग जा रहे थे, कभी हम लोग नाइट जा रहे थे वहाँ पर आंटी से मिलने होटल, तो काफ़ी अच्छा लगा हम लोगों को। Throughout the days, throughout the night, morning, her time पे वहाँ पर बारिश हो रही थी और सीज़न और मानसून का मज़ा काफ़ी अच्छा लिया हम लोगों ने और काफ़ी मज़ा आया। देख सकते हैं आज डिनर में आंटी बना रहे हैं स्पेशल Arabic डिश कह लीजिए, ये है मैकरोनी। तो यहाँ पर पहले मसाला बनाया है और उसके अंदर बॉइल्ड एग्स ऐड किए हैं और उसके बाद ये वाला पास्ता ऐड कर रहे हैं। एकदम एक दूसरे से नहीं चिपक रहे थे। ये वाला पास्ता जो है ना इंडियन पास्ता से बिल्कुल अलग था, तो बहुत ही मज़ेदार भी थे और बहुत ही छोटे-छोटे थे साइज़ में और एक दूसरे तो बिल्कुल भी नहीं चिपक रहे थे, मसाला भी अच्छे से सोक कर रहे थे। तो बस कुछ इस तरह से आंटी ने आज मानसून के मौसम में ये गर्मा गर्म जो है ना पास्ता बना रहे हैं और यहाँ पर अम्मी आंटी की हेल्प कर रहे थे। मतलब आंटी सारी रेसिपीज़ बता रहे थे और अम्मी यहाँ पर मैकरोनी बनाने लगे थे और माशाल्लाह काफ़ी मज़ा आया हम सबको तो। और बस अभी सब लोग बैठकर खा रहे थे। मतलब कभी कोई डिश बन रही है और ख़त्म हो रही है, फिर दूसरी डिश बन जाती है। मतलब जैसे ही दस्तरखान ख़त्म हो जाता है फिर नेक्स्ट दूसरे चूल्हे पे जो है ना दूसरी रेसिपीज़ बनती थी और काफ़ी अच्छा लगा हम सबको तो। और देख सकते हैं यहाँ पर स्पेशल स्पेशल बॉइल्ड मैकरोनी जो है ना एकदम से तैयार है। और चलिए अभी फिर दस्तरखान पे बैठते हैं। सारे लोग जैसे ही दस्तरखान पे डिश आ जाती थी ना सब लोग बैठते थे, खा रहे थे और सारे बच्चे बड़े सब लोग एंजॉय कर रहे थे। तो बस अभी यहाँ पर दस्तरखान लग चुका है और सब लोग खाने लगे थे।
और साथ में आंटी के साथ बहुत सारी बातें की हम लोगों ने और आंटी जो है ना अपने फ़ोन में सारी मेमोरीज़ बता रही थी, जैसे कि वो सारा वर्ल्ड टूर कर कर आए हैं, कभी इराक़, कभी ईरान, कभी पेरिस, तो कभी कहीं कुछ चले जा रहे हैं और कोरिया देखा उन लोगों ने और बहुत सारी बातें की हम लोगों ने और साथ में बैठे। और उसके बाद हम लोगों ने जो है ना हाथों में मेहंदी लगाई। आंटी भी जाने ही वाले थे दो दिन में, तो बस उन्होंने भी जाने की तैयारी कर रहे थे, तो उनके हाथों में मेहंदी लगी थी और माशाल्लाह से मैंने भी हाथ में बहुत ही प्यारी सी मेहंदी लगाई थी हमारी मामी ने। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लग रही है। बस कुछ इस तरह से हम लोगों ने डे स्पेंड किए, कुछ अच्छी अच्छी रेसिपीज़ खाई, अल्लाह का शुक्र अदा किया जो भी वक्त हम लोगों ने यहाँ पर स्पेंड किया और काफ़ी मज़ा आया। आगे व्लॉग्स में आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, उसके लिए स्टे ट्यून। अगर आपको ये वाला व्लॉग अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल पे नए हैं तो don't forget to subscribe. और उसके बाद अभी जाने की बारी आ गई है घर, तो यहाँ पर हमें सी ऑफ करने आ गए हैं मंसूर। तो देख सकते हैं बेबी को तो बिल्कुल नहीं छोड़ रहे थे, उनको भी काफ़ी मज़ा आया। तो माशाल्लाह से हम लोगों ने एंजॉय किया। बस अभी हम लोग घर के लिए निकल ही गए थे। और thanks for watching. Vlog अच्छा लगा तो like share and subscribe. Bye.